Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, hydraulic system में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं Parts Of Hydraulic Cylinder. तो इस वीडियो में हम जानेंगे डिटेल में Hydraulic Cylinder के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। जैसे कि साइड में आप देख सकते हैं मैंने सभी पार्ट्स को लिखा हुआ है जो बेसिक पार्ट्स होते हैं। इनकी हम वर्किंग समझेंगे हर एक पार्ट की, साथ ही हम जानेंगे क्या यूज होता है इनका और ये जो पार्ट्स हैं किस चीज़ से बने होते हैं। ये सारी कवर कर लेंगे हम इस वीडियो के अंदर। फ्रेंड, ये वीडियो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद जो मैं दो वीडियो अपलोड करूंगा उसमें मैं बताऊंगा आपको types of leakages in hydraulic cylinder and types of seals used for hydraulic cylinder. कौन कौन सी सील्स यूज करते हैं या फिर कौन कौन से लीकेज Hydraulic Cylinder के अंदर होते हैं। वो दोनों वीडियो किस पे डिपेंड करेंगी आपके कंप्लीट इस वीडियो के ऊपर, that is <clears throat> parts of hydraulic cylinder. तो इसी में सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट ना करते हुए हम अब समझते हैं Parts Of Hydraulic Cylinder. सबसे पहला जो पार्ट होता है फ्रेंड Hydraulic Cylinder में, मेन पार्ट, वो है आपका Hydraulic Cylinder Barrel. मान के चलिए फ्रेंड ये आपका Hydraulic Cylinder है। अब ये मैंने इसको Piston Rod हो गई, ये आपकी Piston है। जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि ट्यूब देख रहे हो, इसी को हम बोलते हैं Hydraulic Cylinder Barrel. ये किससे बनाया जाता है friend? Cold drawn seamless tube से बनता है ये, कोल्ड ड्रॉन सीमलेस ट्यूब। इसकी एक और खासियत होती है फ्रेंड, जब भी हम बैरल को डिजाइन करते हैं तो पूरा बैरल अंदर से मशीनिंग होता है। मशीनिंग इसलिए करते हैं ताकि जो अंदर की सरफेस है बैरल की स्मूथ बन जाए, क्योंकि अगर ये स्मूथ नहीं होगा तो अंदर जब हमारी ये Piston, Piston Rod को हम डालेंगे तो उसकी जो सील्स है वो डैमेज हो जाएगी। इसीलिए हम इसको बिल्कुल मशीनिंग करते हैं। और इसका जो यूज होता है friend, to contain the pressure, क्योंकि जो सारा आपका ऑयल है वो इस ट्यूब के अंदर आएगा तो बैरल ही आपका प्रेशर को कंटेन करेगा। और इसी पे डिपेंड करता है इसके साइज के ऊपर कि कितना फोर्स आ रहा है या फिर कितना प्रेशर है Hydraulic Cylinder का। वो किस पे डिपेंड करेगा? बैरल की साइज पर, क्योंकि कैपेसिटी ऑफ ऑयल कहाँ होगी? इसी के अंदर होगी। तो पहला पार्ट अपना क्लियर होगा है, that is hydraulic cylinder barrel. अब सेकंड पार्ट की अपन तरफ चलते हैं। जो सेकंड पार्ट है वो है hydraulic cylinder gland. Hydraulic cylinder gland देखने में फ्रेंड इस तरह का होता है। Hydraulic Cylinder का जो Gland होता है बेसिकली ये क्या करता है फ्रेंड, मैं आपको एक डायग्राम बनाता हूं। सबसे पहले मान के चलिए आप, ये आपका Hydraulic Cylinder Barrel है और यहां पे आपकी ये रॉड है, Piston Rod, और Piston Rod के ऊपर इस तरह से ये आपकी Piston कनेक्ट है। ये जो गैप है इसमें आपकी सील आती है। अब Hydraulic Cylinder है उसके अंदर जो बैरल के अंदर प्रेशर आपका कंटेन होगा तो आपको उसे एक तरफ से इनक्लोज करना होगा। उसी इनक्लोजर को हम बोलते हैं Gland. तो ये किस तरह से इनक्लोज करेगा फ्रेंड, यहां पे कनेक्ट हो जाएगा Gland. ये चूड़ी दिख रहे हो, ये चूड़ी ऐसी बैरल के यहां पे चूड़ी होंगी, इस जगह पे हम इसे टाइट कर देंगे।
और ये आपकी रॉड हो गई। तो Gland यहाँ है, इस हिस्से में ये बैरल पे टाइट हो जाएगा। एक और चीज़ आप देखना पिक्चर में, ये चूड़ी देख पा रहे हो, यही जो चूड़ी है वो इस पर टाइट होगी। और अंदर आप देख पा रहे हो कुछ ओपनिंग है, ये ओपनिंग दिख रही है, यहाँ भी ओपनिंग दिख रही है। इसी में हम Gland सील को कनेक्ट करते हैं ताकि आपका Gland के थ्रू लीकेज ना हो। तो इसका काम क्या होता है Gland का, Hydraulic Cylinder Gland को ये प्रेशर जो चैम्बर है, प्रेशर चैम्बर, प्रेशर चैम्बर उसको इंक्लोज करता है एक साइड से, क्योंकि जो ट्यूब है वो तो हॉलो है। अब उसको रोकने के लिए हमें यहां से कुछ चकनट लगाना होगा, वही चकनट को हम बोलते हैं Hydraulic Cylinder Gland. चलिए अगले पार्ट की तरफ आते हैं। अगला पार्ट है friend piston, hydraulic cylinder piston. तो इसको भी हम पहले आपको दिखाता हूं किस तरह का होता है Piston. ये देख सकते हैं, ऐसी जैसे Gland था, Piston के ऊपर भी चूड़ी होती है। तो जो मैंने सर्किट डायग्राम बनाया था यहाँ पे एक, ये आपकी Piston Rod है, इस रॉड के ऊपर भी चूड़ी होंगी यहाँ पे, उस चूड़ी पे हम इस Piston को टाइट कर देते हैं। तो Piston का क्या काम होगा फ्रेंड, ये आपके प्रेशर जोन को डिवाइड करेगा। किस तरह से, जो आपका ये बैरल है इसके अंदर, सिलेंडर के अंदर दो पोर्ट होते हैं फ्रेंड, एक पोर्ट यहाँ होगा, एक पोर्ट इस जगह होगा। अब मान लीजिए यहाँ पे अपना कोई डायरेक्शन वॉल लगाया मैंने नीचे, ये थ्री कंडीशन वाला हमने डायरेक्शन पोर्ट लगा दिया, डायरेक्शन वॉल्व, इसकी मैं वही बना देता हूँ ऑपरेटिंग कंडीशंस। अब यहाँ से ऑयल जाएगा इस तरह से और यहाँ से भी ऑयल जाएगा। ये आपका प्रेशर पोर्ट होगा, ये आपका टैंक का पोर्ट होगा। तो जैसे ही फ्रेंड यहाँ से ऑयल जाएगा, ये Piston आगे की तरफ मूव करेगी और इधर से ऑयल ड्रेन हो जाएगा। जब इधर की सप्लाई आएगी तो यहाँ से ऑयल जाएगा, Piston पीछे की तरफ मूवमेंट करेगी। इस तरह से Piston का मूवमेंट पीछे हो जाएगा। तो क्या हो रहा है फ्रेंड, इस Piston के कारण एक तो ये जोन और एक ये जोन, इस दो जोन में हम डिवाइड कर रहे हैं। तो क्या करता है Piston, प्रेशर जोन को डिवाइड करता है, सेपरेट करता है, प्रेशर जोन को सेपरेट करेगा, प्रेशर जोन को। आपको एक बार मैं करके दिखाता हूं। ये देखिए हमारी, मान के चलिए Piston है, ये बैरल है, ये मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया और ये हमने, आप हाइड्रोलिक ऑयल समझ लीजिए इसको, और ये मैंने इसमें अंदर ऑयल भर लिया है। तो आप देख सकते हैं इस एरिया में आपका ये रेड कलर का वो आ गया, लेकिन ये पीछे की तरफ नहीं है। जैसे ही मैं इसको प्रेस करूंगा ये और कम होता चले जाएगा। तो इसी तरह से ये Piston क्या कर रही है, डिवाइड कर रही है हमारी प्रेशर जोन को। चलिए Piston वाला भी हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। इसके बाद आता है हमारा फोर्थ पार्ट Piston Rod, जिसको हम बोलते हैं Shaft. तो Shaft जो होती है फ्रेंड Hydraulic Cylinder की, ये बनी होती है हार्ड क्रोम मटेरियल की, हार्ड क्रोम मटेरियल।
मटेरियल। इसके ऊपर भी मशीनिंग की जाती है, जैसे कि आपने देखा था बैरल के ऊपर हार्ड क्रोम मटेरियल की बनी होती है और इसको भी मशीनिंग करते हैं ताकि ये बिल्कुल स्ट्रेट और स्मूथ रहे। ये देखिए फ्रेंड, इसको भी मैं दिखाता हूँ, ये इस तरह से रहती है, ये हार्ड क्रोम मटेरियल की बनी हुई है और जो मैंने आपको बताया था Piston, वो इसके ऊपर कनेक्ट है चूड़ी की तरह। ये गैप देख सकते हो, ये वाला, ये Piston की Seals होती हैं जो इंटरनल लीकेज को रोकती हैं। तो Piston Rod का क्या काम होता है फ्रेंड, ये Piston Rod का, इसका काम होता है पावर को ट्रांसमिट करना। Piston Rod क्या करती है, पावर ट्रांसमिट करेंगी। कौन सी पावर? जो इस Piston पे जनरेट हो रही है यहाँ से ऑयल के कारण, इस Piston पे पावर जनरेट हो रही है। अब ये ट्रांसफर कर देंगे हमारे Piston को आगे मूवमेंट करके। कोई जॉब वगैरह हमारे यहाँ पे रखा हुआ है, इस जॉब को हमें होल्ड करना है या प्रेस करना है, तो उसको पावर कैसे मिलेगी, इस Piston Rod के थ्रू मिलेगी। नेक्स्ट पार्ट होता है आपका एंड कैप। एंड कैप जैसे कि जो Gland होता है फ्रेंड, ये ऊपर वाला चकनट मैंने दिखाया था, कुछ कुछ सिलेंडर होते हैं उसमें नीचे भी ओपनिंग रहती है, मतलब बैरल आपका केवल एक ट्यूब होगा, इस तरह से ट्यूब, ऊपर तो आपका Gland वाला आ जाएगा चकनट और नीचे भी आपका एक एंड कैप होता है ताकि इधर से भी हम इसको इंक्लोज कर सकें प्रेशर चैम्बर को। एक आइड से आपका, एक एंड से Gland इंक्लोज करेगा, दूसरे एंड से एंड कैप इंक्लोज करेगा। फिर आते हैं आपके सिलेंडर पोर्ट्स। तो ये तो बहुत सिंपल से हैं, ये रहे आपके सिलेंडर पोर्ट्स, दो पोर्ट्स होते हैं सिलेंडर के अंदर, ठीक है ना। तो इनमें कुछ ज़्यादा डिस्क्राइब करने की जरूरत नहीं है पोर्ट्स में। फिर आती हैं आपकी हाइड्रोलिक Seals. तो इसके ऊपर तो मैंने स्टार्ट में आपको बताया था एक सेपरेट वीडियो बनाई जाएगी, उस वीडियो के थ्रू डिटेल में समझाएगा, समझाया जाएगा आपको किस किस टाइप्स की हाइड्रोलिक सील हम यूज़ करते हैं Hydraulic Cylinder के अंदर। जैसे कि ये Piston थी तो Piston के ऊपर भी Piston Seals आएंगी, ये जो ओपनिंग देख रहे हैं यहाँ पे आप, इस Piston के ऊपर यहाँ Piston सील आएंगी। ये Gland है, यहाँ ओरिंग आएगी, अंदर की तरफ Gland सील आती हैं या रॉड सील जिन्हें हम बोलते हैं। तो इसके ऊपर हम डिटेल में एक वीडियो बनाएंगे। फिर आती हैं Fittings. Fittings कैसी होती हैं, जैसे कि ये पोर्ट है फ्रेंड, अब इस पोर्ट का साइज हो सकता है थ्री बाई एट या फिर वन बाई फोर, तो इसके हिसाब से आपको अपनी रिक्वायर्ड Fittings चाहिए होती हैं। फिर आपके कुछ बेस पार्ट्स होते हैं, क्लीप्स वगैरह, तो उनको भी एक एक्सटर्नल वीडियो बनाएंगे Fittings के ऊपर, एक एक्सटर्नल वीडियो आ जाएगी किस तरह की Fittings होती हैं। हर Hydraulic Cylinder के लिए अलग टाइप्स की फिटिंग रहती हैं। तो मेन जो कॉन्सेप्ट था इस वीडियो का बताने का, जिसमें मैंने आपको बेसिकली समझा दिया बैरल, Gland या Piston, Piston Rod का क्या काम होता है, फंक्शन क्या होता है। अब इसी वीडियो का बेस रखते हुए अगली वीडियो को हम देखेंगे जिसमें हम बात करने वाले हैं types of leakages in hydraulic cylinder और हाइड्रोलिक Seals किस किस टाइप्स की होती हैं। जब तक के लिए अगर फ्रेंड इस वीडियो को एक बार दोबारा देखना, अगर आपका कोई भी डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.